amino acids are produced on the hydrolysis of तो यह देते हैं proteins क्योंकि amino acids का structure होता है यदि हम उसका hydrolysis करवाएं तो क्या बनेगा amide ठीक है जैसे कि माल लोग आपने यह लिया है कोई एक compound है R-C-O-O-H और इसकी reaction हमने करवाई NH2 थे ठीक है तो और इसका हम लोग क्या करवाएंगे hydrolysis करवाएंगे मतलब यहां से किसका लोग होगा water का और क्या बनता है R-C-O-O-N-H और यह बन जाएगा R तो basically इस amide linkage क्यों जैसे हम इसको क्या बोल रहे है protein बोल रहे है ठीक है protein protein तो क्या answer आना चाहिए D protein answer इसका आना चाहिए